बिग बॉस की घर में तीन और वाइल्ड कार्ड की हो सकती है एंट्री, पारस शाबडा, जैन इमाम और मनु पंजाबी से मेकर्स कर रहे हैं बात बिग बॉस सीजन 15 में तीन और धमाकेदार वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट की एंट्री हो सकती है विकेंड का वार के दोरां सो के होस्ट सलमान खान की मौजूदगी में तीन वाइल्ड कार्ड्स की एंट्री दिखाई जा चुकी है अब कमिंग एपिसोट के प्रोमो में यह दिखाया जा चुका है इसके अलावाद तीन और वाइल्ड कार्ड्स की जल्द ही एंट्री होने वाली है ऐसी खबर भी तेजी से सुर्खियां बटोर रही है बिग बॉस पर पैनी नजर रखने वाले दखबरी ने अपनी खबर में दावा किया है कि मेकर्स फिलहाल मनु पंजाबी, पारस छाबडा और जैन इमाम से लगातार संपर्क में हैं और वे इन्हें तूफानी चैलेंजर बनाकर बिग बॉस के घर में प्रवेश करवाने वाले हैं अब ऐसे में ये देखना होगा कि इन खबरों में कितनी सचाई है और ये आने वाले दिनों में पता ही चल जाएगा आपको बता दे कि बिग बॉस सीजन 15 की टी आरपी काफी डाउन है और इसी टी आरपी को बढ़ाने के लिए मेकर्स इस तरह की कोशिसों में जुटे हुए हैं पहले ही देबोलीना रस्मी और अविजीत के एंट्री कराई जा चुकी है और अब जल्द ही पारस छाबडा, मनु पंजाबी और इमाम जैन भी बिग बॉस के घर में बतार वाल्ड कार्ड प्रवेश कर सकते हैं